जैसे ही मैं बाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बाई। सो हेलो फ्रेंड्स, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको Groww App Me Share Kaise Kharide उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंदन, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपल है, चलिए आपको शेयर बाई करने से पहले आपको कुछ बेसिक जो बातें होती हैं वे पता होनी चाहिए, उसका जानकारी आपको होना चाहिए। तो आप जो भी बाई करेंगे शेयर तो वे जो है आप दो एक्सचेंज से बाई कर सकते हैं। पहला एक्सचेंज का नाम है बीएसई, जिसका पूरा नाम है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसे शॉर्ट फॉर्म में बीएसई कहते हैं। और दूसरा जो एक्सचेंज है उसका नाम है एनएसई, जिसका पूरा नाम है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो इन दोनों में से आप किसी में भी आप स्टॉक को बाई कर सकते हैं। देखिए स्टॉक को बाई कैसे करना होता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपल ही आपको यहाँ पर आपके पास Laptop है तो इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपके पास मोबाइल है तो सिंपल नहीं आपको मैं ये जो स्टॉक को बाई करके दिखा रहा हूँ ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, मेरा रिकमेंडेशन नहीं है कि आपको इस स्टॉक को बाई ही करना है। तो सबसे पहले आपको इस तरह का ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर देखेंगे तो आपको ऊपर में यहाँ पर प्राइस देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे प्राइस जो है अभी कितना चल रहा है। उसके बाद से यहाँ पे बगल में देखेंगे तो मार्केट डेप्थ का ऑप्शन होता है, इसको काफ़ी ये हेल्प करता है किसी भी स्टॉक को बाई करने में और सेल करने में। ये जो है मार्केट डेप्थ काफ़ी हेल्प करता है। तो इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चैनल से जुड़े रहते हैं तो इसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना है। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। तो सिंपल नहीं आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर आएंगे तो आपको डिलीवरी सेलेक्ट कर रखे रहना है। डिलीवरी करेंगे तो आप जो है इस स्टॉक को अपने पास लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। अगर इंट्राडे सेलेक्ट करेंगे तो मार्केट जब ओपन होता है तब से आपको भी पता होगा कि मार्केट ओपन होता है नाइन फिफ्टीन ए एम से और मार्केट का जो क्लोज होने का टाइम होता है थ्री थर्टी पी एम होता है। तो आप जो भी स्टॉक बाई करेंगे इंट्राडे पे क्लिक करके तो आपको इतने ड्यूरेशन के बीच में उसको सेल कर देना होता है। यदि आप स्टॉक को बाई किए हैं तो उसको सेल करना होता है, अगर आप स्टॉक को सेल किए हैं तो उसको बाई करना होता है। आप स्टॉक को बाई करके भी पैसे बना सकते हैं और स्टॉक को आप सेल करके भी पैसे बना सकते हैं। इन दोनों में से आप किसी में भी जिसमें चाहें आप उसमें पैसे बना सकते हैं। तो आइए समझते हैं। इसके बाद से आपको यहाँ पर, यहाँ पे जो है मैं बताया हूँ डिलीवरी आपको सिलेक्ट रखे रहना है। क्वांटिटी में यहाँ पे क्वांटिटी आपको भरना है। अब बगल में आपको एक्सचेंज है तो इस पे क्लिक करेंगे तो बीएसई आ गया और जस्ट इसी पे क्लिक करेंगे तो एनएसई आ जाएगा। तो यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं कि आपके वॉलेट में कितने बैलेंस है उसके अनुसार से, जैसे कि मैं यहाँ पर एक शेयर क्लिक करता हूँ तो नीचे में रिक्वायर्ड मार्जिन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मैं जैसे ही दो शेयर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं कितने पैसे रिक्वायर्ड हैं और उतने पैसे मेरे वॉलेट में है, इसलिए यहाँ पे बाई का ऑप्शन आ जा रहा है। और नीचे में आएंगे तो प्राइस, यहाँ पे मार्केट, जस्ट मार्केट पे यदि आप क्लिक रखे रहते हैं तो मार्केट में अभी जो प्राइस चल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे चल रहा है। तो बाई पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो ये शेयर जो है बाई हो जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ पर ग्यारह रुपया में आ, इस पर मैं अपना दस रुपया पे लेना चाहता हूँ, तो सिंपल नहीं मैं इस पर दस क्लिक करूँगा। जैसे मैं दस रुपया भी क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस should be in between. आप जो है यहाँ पे जो लिमिट ऑर्डर है दस रुपये पचपन पैसे से लेकर बारह रुपये पचासी पैसे के बीच में ही लगा सकते हैं। तो सिंपल ही मैं यहाँ पे पचपन पे क्लिक करता हूँ, दस रुपये पचपन पैसे पे, और सिंपल ही मैं बाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं बाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बाई ऑर्डर जो है प्लेस हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं शेयर कितने हैं डिलीवरी में हुआ है। और ऑर्डर डिटेल देखना चाहते हैं तो सिंपल ही इस ऑर्डर डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सभी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगा कि कितने रुपए में क्या क्या ऑर्डर है। और उसके बाद से ये आपको कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, चलिए उसे बता देता हूँ। तो सिंपल है, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद से होम पे चले आना है। होम पे आएंगे तो आपको यहाँ पर बगल में डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखेगा। सिंपल ही आपको डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ऑर्डर जो है ओपन है। यहाँ पे शेयर का नाम है, कंपनी, यहाँ पर कंपनी का नाम है, यहाँ पर आप बाई किए हैं या सेल किए हैं, तो यहाँ पे बाई किया गया है तो बाई लिखा हुआ है। क्वांटिटी में आप देख सकते हैं कितने क्वांटिटी के लिए ऑर्डर ओपन हुआ है। मार्केट प्राइस देख सकते हैं अभी कितना चल रहा है और ऑर्डर प्राइस जो है अभी कितना चल रहा है। टाइप जो है डिलीवरी में है। जस्ट यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इस पे अगर मार्केट ऑर्डर पे बाई करना चाहते हैं तो इस पे आप क्लिक करेंगे तो मार्केट ऑर्डर पे बाई हो जाएगा। इसमें आप जो प्राइस सेट किए हैं लिमिट प्राइस, उसको चेंज करना चाहते हैं तो मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। कैंसिल करना चाहते हैं तो जस्ट आपको कैंसिल वाले ऑर्डर पे क्लिक करना है और यहाँ से कंफर्म कैंसिल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये जो है ऑर्डर जो ओपन हुआ था वे कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है Groww एप्लीकेशन में किसी भी कंपनी का स्टॉक बाई कर सकते हैं और प्रॉफिट बना सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो काफ़ी अधिक पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपका कोई भी क्वेरीज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें।